Hello student, Dolly Sharma from Dolly coaching method. आज आपको Functions जो Maths का एक टफ टॉपिक है और जो एन डी ए के लिए भी इम्पोर्टेंट है उसके बारे में बता रही हूँ। बिल्कुल बेसिक नॉलेज है, जिन्हें कुछ भी नहीं पता फंक्शन के बारे में वो इसको देखेंगे तो उन्हें भी आ जाएगा। और ये टॉपिक इलेवेंथ में भी है और ट्वेल्थ में भी है। तो देखिए फंक्शन में सिंपल सा एक वर्ड डिफाइन करना होता है। F be a mapping from A to B, F is such that A tending to B. ये जो दो डॉट्स हैं उनको आप सच that पढ़ते हो, सच that, और ये जो एरो होता है इसको हम पढ़ते हैं टेंडिंग टू। तो देखिए सबसे पहले मैं जब डिफाइन कर रही हूँ तो टाइप्स ऑफ फंक्शन में one one function, one one obviously जैसे कि नाम से दिख रहा है कि one one means one individual, हर एक एलिमेंट का एक सिंगल रिलेशन होगा। तो देखिए ये जो पहले वाला कॉलम होता है उसको हम डोमेन बोलते हैं और ये वाला जो कॉलम होता है उसे कोडोमेन बोलते हैं। तो डोमेन और कोडोमेन में देखिए ए का रिलेशन अल्फा से है, बी का बीटा से है और सी का डेल्टा से है। और अगर वन वन को आपको मैथमेटिकली प्रूफ करना होता है तो हम क्या करते हैं, जो भी फंक्शन दिया होता है उसमें दो वेरिएबल पुट करते हैं, एक एक्स वन और एक एक्स टू। उन दोनों को इक्वल रख के अगर x one equal to x two आता है फॉर एवरी, ये साइन अगर आप यूज टू ना हो तो ध्यान रखिएगा, this is stand for for every, for every x one comma x two belongs to A. तो देखिए अगर आप मुझसे कहो इसे लिखना है तो एफ ए की वैल्यू आ गई अल्फा, एफ बी की वैल्यू आ गई beta and F C is write as delta. इसी में देखिए ये था हमारा one one function. Second function देखिए onto function. On to के लिए एक वर्ड और ध्यान रखिएगा, सर्जेक्टिव। ऑन टू में आप ध्यान रखोगे अगर ये ऑन टू फंक्शन है तो सिंपल सा ध्यान रखिएगा कोई भी एलिमेंट कोडोमेन में नहीं बचेगा। ये लिखा है image of at least one element in A, each element in B is the image of this. तो ए का रिलेशन अल्फा से है, बी का बीटा से, सी का गामा से और डी का डेल्टा से। This is one one. One one function is always called surjective. यहाँ देखिए वन वन ऑन टू है, one one onto means कोई भी एलिमेंट, सेम ये वाला केस यहाँ पर भी अराइज हो रहा है। बाइजेक्टिव फंक्शन हम कब कहते हैं, जब वन वन ऑन टू होता है। नेक्स्ट देखिए वन वन इंटू यानी ए का अल्फा, बी का रिलेशन बीटा और सी का गामा। तो यहाँ एक एलिमेंट जो है उसका कोई इमेज नहीं है, मींस उस ऑब्जेक्ट के लिए कोई इमेज नहीं है। और this is again your domain and this one is codomain. तो इसी में देखिए अगर आप मुझसे रेंज की बात करो तो रेंज इस केस में हो जाएगी आपकी alpha beta gamma. Delta is not count in the image because delta जो है उसके लिए कोई भी एलिमेंट यहां से कंसीडर नहीं किया गया है। नेक्स्ट पार्ट देखिए इसी का <clears throat> Many one function, many one function में क्या होता है कि आपका एक से ज्यादा लिंक अप होता है। मेनी वन, जैसे ए का अल्फा से है, सेम वे में बी का भी अल्फा से है और सी का बीटा से है और डी का गामा से है। तो इसमें देखिए एफ एक्स वन अगर एफ एक्स टू के इक्वल है और संग में कंडीशन है x one is not equal to x two, तो यहाँ कंपेयर कर लीजिएगा वन वन फंक्शन से। वन वन फंक्शन में हम ये फर्स्ट स्टेप सेम रखते हैं, लेकिन उसमें x one equal to x two आता है। और इनटू Functions में क्या होता है कि आपकी कोई एक इमेज जो है, यहाँ पर कोई एक एलिमेंट जो होता है जो उसमें रह जाता है, that is called into function. यानी को डोमेन में कोई एक एलिमेंट ऐसा होगा जिसकी कोई भी प्री इमेज नहीं होगी। इस वाले कॉलम में जो चीजें होती हैं उनको बोलते हैं प्री इमेजेस, और यहाँ जो आपके एरो हेड के आगे बनी होती है उनको बोलते हैं इमेजेस। सपोज अगर मैं आपसे बोलूं कि f x is equal to alpha, तो इस केस में मैं आपसे बोलूं कि अल्फा की प्री इमेज बताइए, तो प्री इमेज इस केस में है x equal to ए। और अगर मैं इमेज की बात करूं, इमेज ऑफ ए, तो you can just write alpha. तो देखिए दो वर्ड है, प्री इमेज को हम ऑब्जेक्ट भी बोल सकते हैं, लेकिन Maths की लैंग्वेज में इसे प्री इमेज बोलते हैं। तो जो फंक्शन आपको बहुत ज्यादा टफ लगता था वो उतना टफ नहीं होता है। फिर से बोलूंगी, सबसे पहले आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। इस टाइप के वीडियोस को आप, अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप बेल आइकन भी प्रेस कीजिए। आगे देखिए, आगे वाला जो क्वेश्चन मैं आपको बता रही हूँ ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और ये अगर आप Maths सब्जेक्ट लेते हो आई ए एस और पी सी एस के लिए तो उसके लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बेसिक है जो आपको कहीं नहीं मिलेगा अगर आपको इस टाइप से चाहिए तो। देखिए <clears throat> simple सा पहला वर्ड है the product of two even or odd function is an always an even function. आप ध्यान रखिएगा, या तो आप दो इवन फंक्शन की मल्टीप्लाई करो या फिर दो ऑड फंक्शन की मल्टीप्लाई, तो एक स्टैंडर्ड रूल है कि हमेशा प्रोडक्ट एक इवन फंक्शन होगा। सेकेंड पॉइंट देखिए, अगर आप एक इवन और एक ऑड फंक्शन को मल्टीप्लाई करोगे तो रिजल्ट हमेशा ऑड रहेगा। थर्ड पॉइंट देखिए, किसी भी फंक्शन को आप इवन और ऑड फंक्शन के सम की फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और हैशटैग है जो competition की प्रिपरेशन करते हैं उनके लिए भी और बोर्ड्स के लिए भी। If A and B have n and m distinct element, means A के जो एलिमेंट है वो n है और B के जो एलिमेंट है वो m है, तो आपको मैपिंग निकालनी है, number of m mapping from A to B। ये चीज ध्यान रखनी है कि आप मैपिंग कहाँ से कंसीडर कर रहे हो, then it is m raise to the power n।
Next point देखिए, if A and B have an equal number of distinct element, तो अगर आप बाइजेक्टिव Functions निकालते हो तो ये फैक्टोरियल एन आएंगे, और A and B don't have equal number of elements. Just listen carefully, if A and B don't have equal number of elements, तो number of bijective functions from A to B is always zero. ये पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। If A and B have an equal number of distinct element, if A and B have an equal number of distinct element, then number of onto functions is two raised to the power n minus two. Next point देखिए, number of one one function को हम N B uh, P permutation and N A लिखा सकते हैं अगर B is greater than N A हो, और इसके अलावा ये वैल्यू जीरो रहती है अगर ये कंडीशन फॉलो ना हो रही हो। इसके संग एक लास्ट पॉइंट बता रही हूँ जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हम मैनी वन ऑन टू की बात करते हैं तो देखिए many one onto, onto में आपके पास कोडोमेन में कोई भी एलिमेंट नहीं रहता और मैनी वन इनटू में आपके पास एक एलिमेंट रहता है। और कभी भी अगर आपको किसी फंक्शन का इनवर्स फाइंड आउट करना हो तो ध्यान रखिएगा वो फंक्शन हमेशा वन वन ऑन टू होना जरूरी है, otherwise inverse is not possible. तो इस टाइप के और वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट वीडियो जरूर वॉच आउट कीजिएगा, उसमें मैं इन क्वेश्चन जो ये कॉन्सेप्ट है उसका एप्लीकेशन बताऊंगी। डायरेक्ट मैंने आपको एप्लीकेशन इसलिए नहीं बताया क्योंकि आपको फिर क्वेश्चन नहीं आते। और दूसरा, आप इस पर्टिकुलर टॉपिक को किसी और चैनल पर जाकर अगर कंपेयर करेंगे तो आपको एक बड़ा डिफरेंस पता चलेगा कि आपको जो चीजें सेवन या एट मिनट में मिल रही है उसके लिए पूरा पूरा एक घंटा आपने इन्वॉल्व किया है, उसके बाद आपको कितना कम समझ आया। क्योंकि आजकल स्मार्टनेस का जमाना है और टाइम सबसे ज्यादा कीमती है, तो आप इस टाइप के वीडियोस को थोड़ा फेवर कीजिए। We need your support. Thank you. शुक्रिया। जय हिंद।